हेलो व्यूअर्स, आप सभी का नमस्कार और स्वागत है मेरे आज के इस वीडियो में और मेरे चैनल में पावर ऑफ टैरो में। अगर व्यूअर्स अभी तक भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया पावर ऑफ टैरो को, तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियोस बनाऊं वो आप तक पहुंचे और आप उन वीडियो से अपने जो भी आपको मैसेजेस हैं, जो भी आपको गाइडेंस है वो आपको मिल जाए। सो व्यूअर्स, आज का जो वीडियो है वो हमारा सेकंड पार्ट है हमारे सितंबर के राशिफल के लिए। और इससे पहले हमने वन, टू और थ्री mulank नंबर जिनके हैं उनके ऊपर वीडियो बनाया था। आप पहले वाला वीडियो चेक कर सकते हैं अगर आपका mulank नंबर एक, दो, तीन है। आज हम बात करेंगे mulank नंबर चार, पाँच और छः के लिए। तो जिनका mulank नंबर भी चार है न्यूमरोलॉजी के लिए, यानी कि आपका date of birth में अगर नंबर फोर आता है, नंबर थर्टीन आता है या डेट ऑफ या आपकी डेट ट्वेंटी टू है, यानी कि आपका mulank नंबर चार होता है। क्योंकि अगर हम तेरह को भी अगर हम प्लस करते हैं, one plus three is equal to four, तो फोर यानी कि आपका mulank नंबर। उसी तरह से twenty two date of birth जिनकी है, यानी कि two plus two is equal to four, तो अगर ट्वेंटी टू भी आपकी date of birth है तो भी आपका mulank नंबर जो है वो आता है नंबर चार। तो नंबर चार वालों के लिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि सितंबर का महीना आपके लिए लव के लिए, रिलेशनशिप के लिए, करियर के लिए और हेल्थ के लिए कैसा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। और पहले हम बात करेंगे चार नंबर के लव लाइफ के बारे में। तो कार्ड्स ये बता रहे हैं कि अगर आपका नंबर mulank चार है और आपके लव लाइफ के लिए दिखाई दे रहा है कि यस डेफिनेटली आपके लव लाइफ में कुछ बहुत पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप सिंगल हैं और आप किसी को डेट पे लेके जाना चाहते हैं, आप किसी के साथ अपनी लव लाइफ को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं, तो यस डेफिनेटली आप आगे बढ़ सकते हैं। आप अपने उस पार्टनर को कंसिडर कर सकते हैं अपनी लाइफ में आगे फ्यूचर पार्टनर बनाने के लिए। और अगर देखें तो कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं, किसी की लग्जरीज को देखकर अट्रैक्ट हो सकते हैं, या आपको बहुत अच्छे गिफ्ट्स मिल सकते हैं इस बार आपके रिलेशनशिप में। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं या आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो ये भी दिखाई दे रहा है कि कुछ बहुत अच्छी चीज़ों के ऊपर आप लोग खर्च कर सकते हैं, अपनी लग्जरीज के ऊपर खर्च कर सकते हैं, अपने प्यार को और और कलर्स देने के लिए और चार्मिंग बनाने के लिए आप एक दूसरे को गिफ्ट्स भी दे सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो नंबर चार वालों के लिए जो लव लाइफ जो दिखाई दे रही है वो बहुत अच्छी है। किसी से आप मिल सकते हैं, किसी के साथ आप बहुत सारी प्लानिंग्स कर सकते हैं फ्यूचर की। वो फ्यूचर की प्लानिंग्स अपने लव को लेकर हो सकती है, आपकी किसी भी लाइफ की किसी भी एस्पेक्ट को लेकर हो सकती है। तो ये भी दिखाई दे रहा है जब भी आप मिलेंगे तो फाइनेंशियल मैटर्स डिस्कस हो सकते हैं या या फैमिली के अंदर फाइनेंशियल मैटर्स डिस्कस हो सकते हैं, कोई चीज़ आप लेना चाहते हैं उसकी डिस्कशंस हो सकती हैं। तो कहने का मतलब अगर हम लव लाइफ अकेले देखें, रिलेशनशिप को देखें, तो यस ये जो महीना है सितंबर का, ये कुछ नया कुछ अच्छा दिखाई दे रहा है, कुछ नई नई चीज़ें जो है वो लाइफ में आपके प्लान हो सकती हैं। बात करते हैं आपके करियर की। तो देखते हैं चार नंबर वालों के लिए करियर के लिए कैसा है।
करियर में ओवरऑल देखी जाए तो एक एनर्जी है करियर को लेकर, आप कुछ नया प्लान कर रहे हैं, कुछ अच्छा सोच रहे हैं, ऑलरेडी अच्छे काम में है, तो यस ये भी दिखाई दे रहा है कि किसी की वजह से आप थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो सकते हैं। आप मे भी ऐसा भी हो सकता है कि आप जगलिंग कर रहे हो दो चीज़ों को लेकर, दो ऑप्शंस को लेकर, दो प्लानिंग्स को लेकर, दो प्रोजेक्ट्स को लेकर, तो किसी तरह का भी ऐसी सिचुएशंस आ सकती हैं। बट आप मस्त हैं, आप अपनी मस्ती से अपना काम करते हैं, एंजॉय करके काम करते हैं, but still you need to prioritize your things कि आपके काम में आपको सबसे पहले कौन सा काम खत्म करना चाहिए, आपको उसको भी देखना है। आपको चीज़ों को प्रायोरिटाइज करने की ज़रूरत है। और कुछ हो सकता है कि किसी की वजह से आपके काम में, आपके वर्क एरिया में, आपके पार्टनर में किसी की वजह से थोड़ा सा आपका कुछ ऐसा इशू भी हो सकता है जो आपको डिस्कस करने की ज़रूरत पड़े, जिसके ऊपर आपको डिसीजन लेना पड़े। तो डिसीजन मेकिंग होना भी बहुत ज़रूरी है अपने फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर, अपने बिजनेस ऑप्शंस को लेकर, अपने काम के ऑप्शंस को लेकर। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो काम में फिर भी अच्छा है। आप जो भी नया सोच रहे हैं, जो भी कुछ नया करने का डिसाइड कर रहे हैं, उसको डिसीजन लेना पड़ेगा और आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। अब आप बात करते हैं आपके हेल्थ को लेकर। सो हेल्थ को लेकर व्यूअर्स, I would suggest कि हेल्थ को लेकर आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। आप हेल्थ को बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिएगा। अगर आप मेंटली किसी चीज़ को लेकर डिस्टर्ब हैं तो उसके रूट कॉज पे जाइएगा, देखिएगा कि आपको स्ट्रेस किस बात का है, क्योंकि स्ट्रेस से भी कई बार हम लोगों की लाइफ में हेल्थ जो प्रॉब्लम्स हैं वो आ जाती हैं, हमारी हेल्थ डिट्रॉइट होती है। और कुछ भी अगर आपको लगता है कि आपकी आपको बॉडीली अगर आपको लगता है कि आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम जो आपको पहले नहीं समझ में पहले नहीं फील हो रही थी, आपको अब फील हो रही है, तो just go to the doctor और डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है। यानी कि कहने का मतलब अपनी हेल्थ का ज़रूर ध्यान रखिएगा September के महीने में, कोई भी ऐसा इश्यूज ना हो, कोई भी ऐसे प्रॉब्लम्स ना हो जो आपको बाद में फेस करने पड़े। तो अभी अगर ध्यान दे देंगे तो बाद में आप लॉन्ग टर्म के लिए अपनी हेल्थ को मेंटेन कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, ये तो थे जिनका mulank नंबर था चार। अब बात करते हैं आपके मैसेज के लिए, mulank नंबर चार के लिए देखते हैं मैसेज क्या है। मैसेज की अगर हम बात करें तो बहुत अच्छा एक ट्रांजिशन जो है वो दिखाई दे रहा है आपके लाइफ को लेकर, आपके करियर को लेकर। आप करियर में कुछ बहुत अच्छा कर सकते हैं, आपने बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स आप हैंडल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, कुछ नया प्लान कर रहे हैं, कुछ नई जॉब का प्लान कर रहे हैं तो वो भी दिखाई दे रहा है। और ये भी आ रहा है कि जो भी आपके आसपास का क्लटर है, यानी कि कई बार हमारी लाइफ में बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं, तो उसे क्लीन करने की ज़रूरत है ताकि आप अच्छे के लिए स्पेस बना सकें, ताकि आप अच्छी चीज़ को ग्रास्प कर सकें, अच्छी चीज़ को ग्रहण कर सकें जो आपके लिए फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी हो। तो सभी नेगेटिव चीज़ों को अपने अपने माइंड से, अपने लाइफ से निकाल दीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको देखना पड़ेगा कि आपके अराउंड ऐसी कौन सी नेगेटिव चीज़ें हैं जो आपके एनर्जीज को डिस्टर्ब कर रही हैं। उसके लिए आप फेंगशुई का भी यूज़ कर सकते हैं। फेंगशुई में ऐसे बहुत सारी ऐसे बहुत सारे आइटम्स आते हैं जो आपकी एनर्जीज को, यंग यांग एनर्जी को, उसको मैनेज करते हैं, उसको मेंटेन करते हैं। तो आप ऐसे कोई भी फेंगशुई का आइटम जो है वो अपने घर पे लगा सकते हैं जिससे आप पॉजिटिव फील कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, ये तो था फोर नंबर वालों के लिए हमारा September का महीना कैसा जाएगा। अब बात करते हैं हमारा अगला नंबर यानी कि नंबर पाँच। नंबर पाँच यानी कि अगर आपका date of birth five है, आपका date of birth फोर्टीन है और आपका date of birth twenty three है, तो उनके लिए आपका जो mulank नंबर है वो आता है पाँच। तो देखते हैं पाँच वालों के लिए September का महीना ओवरऑल आपकी लव लाइफ, आपका करियर और आपकी हेल्थ को लेकर क्या क्या मैसेज देता है। तो सबसे पहले बात करते हैं आपके लव लाइफ को लेकर। लव लाइफ में व्यूअर्स कुछ ना कुछ इमोशनली किसी चीज़ को लेकर डिस्टर्ब्ड हो सकते हैं। आप शायद कुछ नया करना चाहते थे बट अभी आप स्टॉप हो रहे हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं किन्हीं चीज़ों को लेकर। कुछ नए आइडियाज़ थे प्यार को लेकर, डेट पे जा सकते थे या आपने कुछ प्लान किया होगा, आपके प्लान अभी डिले हो सकते हैं, आपके प्लान अभी कैंसिल हो सकते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। या फिर जो आपकी ज़िंदगी में ऑलरेडी है उससे थोड़ा सा मन मुटाव हो सकता है, लेकिन स्टिल मैं ये कहूँगी कि आप उसके ऊपर वर्क करते रहिएगा, उस पर मेहनत करते रहिएगा। बहुत जल्दी ये जो डिफरेंसेस हैं ये आपके ख़त्म हो सकते हैं। आप दोबारा से अपने रिलेशनशिप को मेंटेन कर सकते हैं, दोबारा से अपने रिलेशनशिप को बेटर कर सकते हैं। और कुछ नई प्लानिंग्स भी अगर आप करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो वो भी दिखाई दे रही है, आप बिल्कुल कर सकते हैं। बस थोड़ा सा जो आपको स्टार्टिंग जो है यानी कि आपको जब शुरुआत करना है अपने रिलेशनशिप को मेंटेन करने के लिए, वो आपको देखना पड़ेगा कि आपको कैसे हैंडल करना है। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं यानी कि आप मैरिड हैं या सिर्फ रिलेशनशिप में हैं, तो उसमें भी दिखाई दे रहा है कि उस रिलेशनशिप को मेंटेन करने के लिए मेहनत की ज़रूरत है, उसको नया शेप देने की ज़रूरत है, नए तरीके से रिजुवनेट करने की ज़रूरत है, मोटिवेट करना पड़ेगा, अपने आप को इंस्पायर करना पड़ेगा उस रिलेशनशिप को और भी अच्छा बनाने के लिए। तो करें, काम करते रहिए, अपने रिलेशनशिप को मेंटेन करते रहिए, आगे जाके आपको यही रिलेशनशिप जो है वो आपको अच्छे रिजल्ट्स ज़रूर देगा। और घर पर भी अगर आप हैं तो घर परिवार के साथ भी आपको बहुत सारी चीज़ों के ऊपर मेंटेनेंस की ज़रूरत है और डेफिनेटली आप उसको हैंडल कर सकते हैं, आप मैनेज कर सकते हैं। बात करते हैं व्यूअर्स फाइव नंबर वालों के लिए आपके करियर के लिए कि September का महीना आपके करियर के लिए कैसा है। करियर की अगर हम बात करें तो किसी चीज़ को लेकर यस डेफिनेटली करियर में भी दिखाई दे रहा है कि आप बहुत कंट्रोल वे में कर रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे नेगेटिव इन्फ्लुएंसेस आपके ऊपर हैं जिसे आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं और आपके जो जो आपकी जो प्लानिंग्स हैं वो बहुत डिफरेंट हैं। यानी कि आप प्लानिंग्स तो कर रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं किसी की वजह से या सेल्फ बनाए हुए कुछ ऐसे जाल में आप खुद ही फंस जाते हैं और अपने काम को आप इनिशिएट तो करते हैं बट उसको कंप्लीट नहीं कर पाते। हो सकता है कहीं ना कहीं आपको टीम की कमी हो, हो सकता है कहीं ना कहीं कॉपरेशन की कमी हो, हो सकता है कहीं ना कहीं आप अपने अंदर की जो नेगेटिव और पॉजिटिव जो ऊर्जा है उसको आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो। तो आप बहुत सारी चीज़ों को करना चाहते हो, अपने करियर को लेकर मेंटेन करना चाहते हो, लेकिन दुनिया क्या कहेगी या लोग आपके पीछे कैसे बिहेव कर रहे हैं या लोग आपके आसपास आपको कितना रिस्ट्रिक्टेड कर रहे हैं आपके काम को आगे बढ़ाने के लिए, वो आपको देखने की ज़रूरत है। तो अपने करियर के लिए अगर आप कुछ नया प्लान करना चाहते हैं तो not now, this is not the right time, just wait for the right time to come. उसके बाद आप अपने प्लानिंग्स जो है उसको इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि उससे पहले आप जो भी बेस बनाएंगे, आपको बेस बनाने की ज़रूरत है, आपको चीज़ें मेंटेन करने की ज़रूरत है। तो किसी भी तरह का जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेना आपको अपने करियर को लेकर। आपको थोड़ा सा वेट करना है, थोड़ी सी चीज़ों को बैलेंस करना है, कंट्रोल करना है और खुद को उस नेगेटिव जोन से बाहर निकालना है, तभी आप कुछ नया सोच सकते हैं, कुछ नया प्लान कर सकते हैं। वो प्लानिंग्स आपकी विदेश को लेकर भी हो सकती हैं, हो सकता है कुछ आप ऐसे प्लानिंग्स में भी फंसे हों, आप कंफ्यूज हों कि आपको विदेश के साथ वो आ, वो चीज़ें करनी है कि नहीं करनी है। तो इस तरह के भी कुछ सवाल आपको तंग कर सकते हैं। तो आप बहुत सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा ताकि आप आज जो डिसीजन लेंगे उसका रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। बात करते हैं व्यूअर्स फाइव नंबर वालों की हेल्थ की, जिनका date of birth में फाइव नंबर आता है। date of birth में फाइव नंबर की अगर हम हेल्थ की बात करें तो हेल्थ के लिए अच्छा है, एज सच कुछ इतनी बड़ी प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रही है, बट फिर भी अगर आप कुछ भी ऐसा फील करते हैं आपकी बॉडी में कुछ भी नया, कुछ भी नया पेन, तो just go to the doctor और आप डॉक्टर्स के साथ सलाह कर सकते हैं। नेचुरल जितना रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा है, यानी कि आप मॉर्निंग का जो फ्रेश एयर है उसे आप लीजिए, आप फ्रेश जूसेस पीजिएगा, आप पानी ज़्यादा मात्रा में पीजिएगा। थोड़ा सा अल्कोहल का जो आपका जो कंजम्पशन है उसको आपको कम करना पड़ेगा, क्योंकि वो आपको कहीं ना कहीं वो भी हेल्थ प्रॉब्लम्स में डाल सकती है। अदरवाइज़ ये देखा जा रहा है कि नेक्स्ट मंथ में आप फ्रूट्स का ज़्यादा अगर आप एंजॉय करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, फ्रूट जूसेस आप ले सकते हैं। और हेल्थ को मेंटेन करने के लिए ऐसा बहुत नेगेटिव नहीं है, but still you need to see कि आपके लिए क्या बेटर है और अच्छी अपनी हेल्थ को आप कैसे कर सकते हैं, इस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। सो व्यूअर्स, ये तो थे फाइव नंबर वालों के लिए हमारा September का महीना कैसा होगा। और अब देखते हैं फाइव नंबर वालों के लिए मैसेज, कोई एनी इंपॉर्टेंट मैसेज जो आपके लिए हो, आइए वो भी चेक कर लेते हैं। तो मैसेज जो है, अगर हम बात करें, आप अपने कहीं ना कहीं एक नेचुरल काउंसलर बन सकते हैं। कार्ड्स ये मैसेज दे रहे हैं, यानी कि अगर आपको कुछ चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करना है, आपको कुछ नए प्लान्स करने हैं, आपको काउंसलर की ज़रूरत है, तो just be your own counsellor, you you can be. आप अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हैं, आप अपने आप को बहुत सारी चीज़ों से चीज़ों को लेकर गाइड कर सकते हैं, रीअश्योर कर सकते हैं कि आपके लिए बेटर क्या है, आपको क्या ऐसा अच्छा करना चाहिए। और ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो रिलेशनशिप में हैं, आपके जो सोलमेट्स हैं, यानी कि जो आपके बहुत क्लोज हैं, वो आपको हेल्प करने के लिए ज़रूर आएंगे, ज़रूर आगे आएंगे, ज़रूर आपको सपोर्ट करेंगे। तो इमोशनल सपोर्ट भी कहीं ना कहीं आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है September के महीने में। तो कोई भी ऐसी प्लानिंग करें, हर तरह का सपोर्ट जो है वो आपके साथ है। तो कुछ भी अच्छा कर सकते हैं, कुछ भी नया कर सकते हैं, आपके लिए सभी तरह के डोर्स जो है वो ओपन हैं। चलिए बात करते हैं हमारा नेक्स्ट नंबर यानी कि नंबर सिक्स। सिक्स नंबर यानी कि अगर आपकी date of birth सिक्स है अगर आपका date of birth चौबीस है और अगर आपका date of birth पंद्रह है, ये तीन नंबर्स जिनके भी date of birth में आते हैं तो आपका mulank नंबर बनता है नंबर छः। तो छः वालों के लिए सितंबर के महीना कैसा रहेगा, सितंबर के महीने में आपके लिए रिलेशनशिप में कैसा है, आपके करियर में कैसा है और आपके हेल्थ को लेकर कैसा है, आइए देखते हैं। तो पहले बात करते हैं सबसे पहले आपके रिलेशनशिप को लेकर। रिलेशनशिप में ये ज़रूर आ रहा है कि बहुत सारी चीज़ों को लेकर आपको अपने विचारों को बदलना पड़ेगा, आपके पॉइंट ऑफ व्यू बदलने की ज़रूरत है। आप किसी चीज़ को लेकर फंस चुके हैं, अटके हुए हैं, लेकिन आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आपकी विजडम आपको ज़रूर हेल्प करेगी। आपकी बुद्धि से ही आप अपनी चीज़ों को मेंटेन कर सकते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। आपका जो सेल्फ रियलाइजेशन है, ज़िंदगी के जो एक्सपीरियंसेस हैं या आपने जो पास्ट में जो कर्मास किए उनके हिसाब से ही आज आपको जो रिलेशनशिप का जो रिजल्ट्स है वो देखने को मिलेंगे। यानी कि अगर आपने अच्छे कर्मास किए हैं तो डेफिनेटली आप अच्छे ही चीज़ों को हार्वेस्ट करेंगे अपने रिलेशनशिप में। अगर नेगेटिव किया है तो नेगेटिव वे में, यानी कि अभी भी समय है, अभी भी आप जितना अच्छा जितना अच्छे तरीके से मेंटेन कर सकते हैं अपने रिलेशनशिप्स को वो कीजिएगा, ये ही आपके लिए मैसेज है। और कुछ ऐसे कन्फ्लिक्ट्स जो है वो खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं जो थोड़े से वर्बली जो है वो कम्युनिकेशन जो है वो नेगेटिव हो सकता है। यानी कि अगर कुछ ऐसा हुआ है तो आपको कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है। आप बात कीजिएगा, अगर आपके माइंड में कुछ भी नई चीज़ें आ रही हैं, कुछ भी आप नया सोच रहे हैं अपने रिश्तों को लेकर, उसे आपको आगे बढ़कर बात करना पड़ेगा। थोड़े से इश्यूज दिखाई दे रही हैं, हो सकता है घर परिवार में कुछ चीज़ों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है या किन्हीं चीज़ों को लेकर पुरानी बातें जो है वो उठ सकती हैं, पुरानी चीज़ों को लेकर कुछ कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। बट आपको बहुत ही सम रहना पड़ेगा, आपको बहुत ही आ, शांति के साथ बहुत ही कूल होकर आपको अपनी सिचुएशंस को हैंडल करना पड़ेगा। ये मैं ज़रूर आपको मैसेज दे सकती हूँ। और कोशिश कीजिएगा कि जैसा आप देना चाहते हैं, जैसा आप लेना चाहते हैं वैसा ही आप अपने रिश्तों को देंगे, तो आप उसी तरीके से मेंटेन करने की कोशिश कीजिएगा। क्योंकि कई बार हम आ, हमेशा पाना अच्छा चाहते हैं बट हम दे भी कैसा, हम उसके ऊपर ध्यान नहीं देते। तो यहाँ पे गिव एंड टेक जो दिखाई दे रहा है वो गिव एंड टेक को आपको मेंटेन करने की ज़रूरत है अपने रिश्तों को लेकर। तो बात करते हैं आपके करियर को लेकर। तो छः नंबर वाले करियर में कैसे कर रहे हैं, आइए जानने की कोशिश करते हैं। करियर वाले आप ऐसे हैं कि आप अपने जिन चीज़ों को आपको करने में खुशी मिलती है, यानी कि जो आपको इमोशनली हैप्पी करते हैं, आप वही काम करना पसंद करते हैं। किसी के दबाव में काम करना पसंद नहीं करते। आप अपने तरीके से, अपने अपने स्टाइल से, अपने इनोवेशन से आप अपने काम को करना, हैंडल करना पसंद करते हैं। बट स्टिल फिर भी अगर हम बात करें तो करियर को लेकर बहुत हद तक सेटिस्फैक्ट्री है, लेकिन शायद आपकी कहीं ना कहीं ओवर जो एग्जर्शन है अपने काम को लेकर वो आपको थोड़ा सा तंग कर सकती है। तो काम में जितना हो सके मेंटेन कीजिएगा, जितनी हो सके आप किसी की हेल्प ले सकते हैं। आपको अच्छे ऑफर्स भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं अपने काम को लेकर, अपनी जॉब को लेकर। अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो यस डेफिनेटली बिजनेस में भी कुछ बहुत अच्छा ऑफर आता हुआ नजर आ रहा है। तो ओवरऑल अगर हम देखें करियर को लेकर एवरीथिंग is good, but थोड़ा सा कुछ ऐसे मेंटल टेंशन्स जो है वो होती हुई दिखाई दे रही हैं, बट वो आप बहुत ईजिली सॉर्ट आउट कर सकते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। मे बी किसी की हेल्प हेल्प की हेल्प से कर सकते हैं, किसी के सपोर्ट से कर सकते हैं, या खुद से आप मेंटेन कर सकते हैं, बट आप अपनी चीज़ों को, अपने प्रॉब्लम्स को मैनेज करते हुए दिखाई दे रहे हैं September के महीने में, स्पेशली आपके करियर को, आपके वर्क को लेकर। अब देखते हैं आपकी हेल्थ। तो चलिए बात करते हैं आपके हेल्थ को लेकर। हेल्थ को लेकर थोड़ा सा हार्ट का ज़रूर ध्यान रखिएगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ सकता है आपके। अगर बात करें तो जितना हो सके आप तली हुई चीज़ों का कम सेवन कीजिएगा, उससे आपके हार्ट प्रॉब्लम्स भी आपको कोई नहीं होगी। और ये भी ज़रूर दिखाई दे रहा है कि किन्हीं चीज़ों को लेकर आप थोड़ा सा जल्दबाज हैं, जल्दबाजी में आप अपने हेल्थ को जो है वो थोड़ा सा डिट्रॉइट कर लेते हैं। और आ, कोई डिसीजन लेना है आपको अगर हेल्थ को लेकर, कोई आपको ऑप्शंस हैं, आपको लगता है कि मुझे ये ये मेडिसिन्स लेनी चाहिए, मुझे ये डॉक्टर्स चाहिए, या मुझे ऐसे अपनी हेल्थ को हैंडल करना है, तो वो जो अगर आप किसी चीज़ को डिसीजन लेना चाहते हैं तो यस जल्दी से डिसीजन ले लीजिएगा ताकि आप अपनी हेल्थ को और ज़्यादा ख़राब ना होने दें। अदरवाइज़ आपकी हेल्थ अगर ऑलरेडी अच्छी है तो थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, और अगर थोड़ा सा ख़राब है तो यस डेफिनेटली आपको एक अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत है, अच्छी सलाह की ज़रूरत है, अच्छे डिसीजंस लेने की ज़रूरत है, और आपकी हेल्थ जो है वो धीरे धीरे मेंटेन हो सकती है। थोड़ा सा किसी भी चीज़ को लेकर मेंटली अगर मैं बोलूँ तो मेंटली आप बहुत ज़्यादा प्लान्स में लगे रहते हैं, मेंटली बहुत ज़्यादा सोचते हैं, वो दिखाई दे रहा है कि कुछ वो चीज़ें जो है वो आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं। इमोशनली आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं तो बहुत जल्दी किसी भी बात का बुरा मान लेते हैं और उससे उससे आप स्ट्रेस ले लेते हैं, उससे आप स्ट्रेस अपने अपने अंदर स्ट्रेस को अगर आप क्रिएट बार बार करते रहेंगे तो वो धीरे धीरे एंग्जाइटी और डिप्रेशन में चला जाएगा। तो कोशिश करें आप अपनी हेल्थ को मेंटेन करें September के महीने में specially. So viewers, six six number वालों, सिक्स mulank वालों के लिए September का महीना। अब देखते हैं आपके लिए मैसेज क्या है, कोई ऐसा स्पेशल मैसेज, कुछ ऐसी कोई स्पेशल गाइडेंस, तो देख लेते हैं। अगेन अगर मैं बात करूं तो छह नंबर वालों के लिए यस ये ज़रूर है कि you need to you know आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल की ज़रूरत है, आपको हेल्दी लाइफस्टाइल में जीने की ज़रूरत है। तो आप अच्छा खाएं, अच्छा डाइट लें और एक एडिक्वेट आपको स्लीप की ज़रूरत है, कंप्लीट स्लीप लेने की ज़रूरत है। रात को थोड़ा सा देर से मत जागिएगा, रात को टाइम पर सो जाइएगा ताकि आप मॉर्निंग में सही टाइम पर उठिए। आप कुछ भी योगा कर सकते हैं, एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। ये आपको बहुत ज़रूरत है एक्सरसाइजेस की, योगा की, प्राणायाम की, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस की। अच्छा पानी पीजिएगा, अच्छे फ्रूट्स खाइएगा, थोड़ा थोड़ा सा न्यूट्रिशियस डाइट को आपको लेने की ज़रूरत पड़ सकती है।
लाइफ को रिव्यू कीजिएगा, ओवरऑल देखिए आपकी लाइफ कहाँ से आ रही है, पास्ट में क्या किया, प्रेजेंट में क्या करने की ज़रूरत है और फ्यूचर कैसे मेंटेन करना है। थोड़ा सा रिव्यू, एक हम कई बार ओवरऑल बैठकर कंसिडर करते हैं, हम अकेले बैठते हैं और अपनी लाइफ के बारे में सोचते हैं। थॉट्स जो हैं वो हमारे हमारी लाइफ को हैंडल करने वाले हम लोग प्लान करते हैं। तो आपको ज़रूरत है लाइफ को रिव्यू करने की, ये भी ज़रूर आपके लिए एक मैसेज आया है। सो व्यूअर्स, ये तो थे छः नंबर वालों के लिए। तो आज का ये वीडियो हमारा चार, पाँच और छः नंबर वालों के लिए था। आशा करती हूँ आपका मेरे वीडियो आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर आप मेरे वीडियो आगे मेरे वीडियोस को प्रॉपर देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। आपके कमेंट हमें बहुत एनकरेज करते हैं, आपकी गाइडेंस जो है वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। सो व्यूअर्स, मुझे दीजिए अब इजाज़त और जल्दी मैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो को लेकर आऊँगी जिसमें हम mulank नंबर बात करेंगे सात, आठ और नौ वालों के लिए। So thank you so much for watching my video. Have a good day.